हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं Kaushalendra Singh अपने यूट्यूब चैनल पर समस्त सम्मानित शिक्षक शिक्षिकाओं का हार्दिक स्वागत व अभिनंदन करता हूँ। आज हम Manav Sampada Portal पर पैरोल मॉड्यूल नाइन या पेरोल Profrma-9 पर ऑनलाइन उपस्थिति व पावना पत्र कैसे भरें, यहाँ पर हम स्टेप टू स्टेप डेमो के द्वारा सीखेंगे। उपस्थिति दर्ज करने की कार्यप्रणाली विद्यालयों के लिए, तो यहाँ पर आपके सामने स्क्रीन पर है। यह डॉक्यूमेंट आपको Profrma-9 उपस्थिति दर्ज करने की कार्यप्रणाली के बारे में विस्तृत जानकारी देता है। कृपया इस डॉक्यूमेंट को ध्यान से पढ़ें एवं किसी सुझाव को दर्ज करने के लिए अपने बीआरसी से संपर्क करें। नोट वन, कृपया उन सभी कर्मचारियों का डाटा सही सही भरें जिन्होंने पहले से ही अवकाश के लिए आवेदन किया है और उनका अवकाश स्वीकृत हो चुका है, या फिर ऐसे कर्मचारी जिन्होंने अवकाश के लिए आवेदन किया है लेकिन उनका अवकाश अस्वीकृत हो गया है, या जिन्होंने अवकाश का आवेदन नहीं किया है और वे अवकाश पर चले गए हैं। जिन कर्मचारियों ने कोई भी अवकाश नहीं लिया है और वे माह के सभी दिन उपस्थित रहे हों, उन सभी कर्मचारियों का अटेंडेंस डेटा नहीं भरना है। बहुत महत्वपूर्ण बात है ये। प्रत्येक माह का अटेंडेंस डेटा लॉक हो जाने के बाद किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं किया जा सकेगा, इसलिए डाटा को लॉक करने से पहले अच्छी तरह जांच ले, उसके बाद ही लॉक करें। नंबर थर्ड यहाँ पर पॉइंट दिया हुआ है, किसी माह में अगर कोई भी कर्मचारी अनुपस्थित ना हुआ हो तो भी आप उस माह का अटेंडेंस डेटा लॉक करेंगे। इसके अलावा जो स्टेप दिए हुए हैं, तो सबसे पहला जो स्टेप है यहाँ पर, जैसा आप यहाँ पर देख रहे हैं, यह आपको स्टेप बाय स्टेप उपस्थिति दर्ज करने की प्रक्रिया को समझाता है। तो यहाँ पर सबसे पहले स्टेप वन की बात हम करेंगे। तो स्टेप वन में जैसा आप देख रहे हैं कि अपनी E H R M S I D का उपयोग करके Manav Sampada Portal पर लॉगिन करें। Manav Sampada Portal पर लॉगिन करने के पश्चात आपकी स्क्रीन पर आपके नाम के नीचे हरे रंग की पट्टी, जिसको हम सब नेविगेशन बार के रूप में जानते हैं, उसके ऊपर उपलब्ध पैरोल टैब का चुनाव करें, क्लिक करें। इस टैब पर क्लिक करने के पश्चात एक ड्रॉप डाउन खुलेगा जिसमें बेसिक एजुकेशन पैरोल नाम का एक लिंक दिखाई देगा। उस लिंक को क्लिक करें। ड्रॉप डाउन मेनू के लिंक पर क्लिक करने के पश्चात आप एक नए पेज पर चले जाएंगे जो कि नीचे दर्शाए गए चित्र की तरह दिखाई देगा। तो आपको पेज के ऊपर ये पैरोल डैशबोर्ड दिखाई पड़ेगा और इसके नीचे दो कॉलम दिखाई पड़ेंगे। यहाँ पर देख रहे हैं, एक सैलरी स्लिप प्रिंट करें और दूसरा है यहाँ पर कर्मचारियों की उपस्थिति दर्ज करें।
स्टेप टू, इस पेज पर आपको दो नए टैब दिखाई देंगे जो कि निम्नलिखित हैं। पहला है सैलरी स्लिप और दूसरा है अटेंडेंस अर्थात उपस्थिति। इन दो उपलब्ध टैब में से आपको अटेंडेंस टैब का चुनाव करना है। इस टैब को क्लिक करते ही आप अटेंडेंस डैशबोर्ड पर चले जाएंगे, जो कि नीचे दर्शाए गए चित्र की तरह दिखाई देगा। स्टेप टू में जैसा आप देख रहे हैं, यहाँ दो चीज़ें आपको दिखाई पड़ेंगी। अटेंडेंस भरें, फिल अटेंडेंस, और अटेंडेंस डेटा लॉग करें, लॉग अटेंडेंस डेटा। तो ये स्टेप टू में इस प्रकार का पेज आपको दिखाई पड़ेगा। स्टेप थर्ड की बात करेंगे यहाँ पर, तो उपरोक्त चित्र में दो टैब दर्शाए गए हैं जिनका उपयोग एक एक करके करना है। इन दोनों टैब में से आपको सबसे पहले फिल अटेंडेंस यहाँ पर देखिए दिया हुआ है, टैब का चुनाव करना है। इस टैब का चुनाव करने से आप अपने विद्यालय के सभी कर्मचारियों की उपस्थिति अनुपस्थिति का डेटा भर पाएंगे। इस टैब पर क्लिक करने के पश्चात आपके स्क्रीन पर आपके स्कूल के अंतर्गत आने वाले सभी कर्मचारियों की सूची दिखाई देने लगेगी, जैसा कि नीचे दर्शाए गए चित्र में स्पष्ट प्रदर्शित है। इस सूची में कर्मचारियों का E H R M S I D, कर्मचारी का नाम, कर्मचारी के पिता का नाम, कर्मचारी का पदनाम और एक अन्य कॉलम जिसमें ऐड एडिट अटेंडेंस नाम से एक लिंक दिखाई देगा। इस लिंक पर क्लिक करने के पश्चात आप उस कर्मचारी की उपस्थिति का डेटा भर पाएंगे जिसको आपने चुना है। स्टेप थर्ड में आप अपने विद्यालयों के कर्मचारियों की सूची देख सकते हैं और यहाँ पर आपके सामने ये दिया हुआ ऐड और एडिट, तो यहाँ पर आप अपने हिसाब से ऐड और एडिट कर सकते हैं। स्टेप फोर आपके सामने है। उपरोक्त में बताए गए लिंक पर क्लिक करने के पश्चात आप एक नए पेज पर चले जाएंगे, जहां आपको उपस्थिति दर्ज करने से संबंधित विभिन्न विकल्प मिलेंगे, जिनका उपयोग करके आप किसी भी कर्मचारी की उपस्थिति या अनुपस्थिति दर्ज कर पाएंगे। नीचे प्रदर्शित चित्र में सभी विकल्प साफ-साफ और स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहे हैं, जो कि आपको उपस्थिति से संबंधित डेटा भरने में सहायक होगा। इस फॉर्म में कुछ क्षेत्र पहले से ही भरे दिखाई दे रहे हैं, जैसे उपस्थिति कब से उपस्थिति कब तक, कर्मचारी।
का नाम, कर्मचारी का पद नाम, attendance from, attendance to, employee name, designation, अन्य सभी क्षेत्र आपके स्कूल स्कूल द्वारा भरे जाएंगे। जैसे अनुपस्थिति कब से है, अनुपस्थिति कब तक है, अनुपस्थिति का कारण, अनुपस्थिति की वर्तमान स्थिति, remark, leave from, leave to, reason of leave, leave status, remark. उसके अलावा सभी फील्ड क्षेत्रों को भरने के पश्चात आप इस डेटा का सबमिट बटन पर क्लिक करके सेव कर देंगे। डाटा सेव करते ही आपकी स्क्रीन पर एक पॉप अप संदेश दिखाई देगा, जिसमें सक्सेसफुली सबमिटेड या सेव्ड का संदेश दिखाई देगा। नीचे दो चित्र दर्शाए गए हैं, जिसमें एक चित्र अपूर्ण है और दूसरा पूर्ण रूप से भरा हुआ है। स्टेप फोर में इस प्रकार का पेज आपको खुल के आएगा, जिसमें अटेंडेंस दिया हुआ है, attendance from, attendance to, employee name भी दिया रहेगा, लीव फ्रॉम और leave to, number of day, leave days, reason of leave, तो ये सब या लीव स्टेटस क्या है, ये सब चीज़ें आपको स्टेप फोर में आपको दिखाई पड़ेंगी। स्टेप फोर में ही ये एक बटन दिया हुआ है, यहाँ पर इसको सबमिट कर देंगे। स्टेप फोर में ही यहाँ पर उपस्थिति दर्ज करने का फॉर्म भी ये है आपके सामने। यहाँ अटेंडेंस है, अटेंडेंस फ्रॉम, अटेंडेंस टू और employee name, leave from, leave to, number of leave days, reason of leave, leave status क्या है, सैंक्शंस हैं या नहीं हैं। और इसको करने के बाद आपके सामने ये ये जो ऑप्शन रहेगा सबमिट, तो उपस्थिति डेटा भरने के बाद सबमिट बटन पर क्लिक करें। स्टेप फाइव, उपरोक्त उपस्थिति का डेटा सेव करने के पश्चात आपको इस बात को सुनिश्चित करेंगे कि जो डेटा आपके द्वारा भरा गया है वो डेटा Manav Sampada Portal पर सेव हुआ है या नहीं। इसके लिए आप अटेंडेंस फील्ड टैब पर क्लिक करेंगे। इस टैब पर क्लिक करते ही आपके द्वारा भरा गया उपस्थिति से संबंधित डेटा दिखाई देने लगेगा, जिसको आप नीचे दिए गए चित्र से समझ सकते हैं। इस टेबल के अंदर आपके द्वारा भरा गया सारा डेटा उपलब्ध होगा। और अगर आपने गलती से किसी दूसरे कर्मचारी का उपस्थिति डेटा भर दिया है तो आप डिलीट बटन का उपयोग करके उस कर्मचारी का उपस्थिति डेटा डिलीट कर पाएंगे। यहाँ पर नोट है, अटेंडेंस फील्ड टैब तभी दिखाई देगा जब आपने किसी निश्चित माह में उपस्थिति से संबंधित डेटा भरा होगा।
जिस कर्मचारी का डेटा भर चुका होगा तो यहाँ दिखाई देगा। उसके अलावा यहाँ पर एक्शन कॉलम के नीचे आपको डिलीट का एक बटन भी दिखाई देगा, जिसका उपयोग करके आप किसी कर्मचारी का उपस्थिति डेटा डिलीट कर सकेंगे। स्टेप सिक्स, सभी कर्मचारियों का उपस्थिति डाटा भरने के पश्चात आपको वापस अटेंडेंस डैशबोर्ड पर आना है। वापस आने के पश्चात यहाँ पर देखिए लॉक अटेंडेंस डेटा टैब का चुनाव करना है, जो कि नीचे प्रदर्शित चित्र में दिखाया गया है। ये लॉक अटेंडेंस डेटा है। स्टेप सेवन, उपरोक्त लॉक अटेंडेंस डेटा टैब पर क्लिक करने के पश्चात आप एक नए पेज पर आ जाएँगे, जहां आपके द्वारा भरा गया कर्मचारियों का अटेंडेंस डेटा उपलब्ध होगा। यहाँ कर्मचारियों के डेटा के नीचे एक लॉक का बटन दिखाई देगा, जिसका आप उपयोग करके आप उस माह से संबंधित उपस्थिति डाटा लॉक को कर देंगे। तो यहाँ पर देख रहे हैं कर्मचारियों का अटेंडेंस डेटा और उसके नीचे आप यहाँ पर जो लॉक बटन है इसको आप लॉक कर देंगे। लॉक बटन पर क्लिक करने के पश्चात लॉक बटन दिखना बंद हो जाएगा और आपके द्वारा लॉक किया गया फाइनल डेटा आपकी स्क्रीन पर दिखाई देने लगेगा, जैसा कि आप नीचे दिए गए चित्र में देख सकते हैं। स्टेप एट, डेटा लॉक करने के पश्चात आप उसी पेज पर वापस आ जाएंगे जहां से आपने उपस्थिति से संबंधित डेटा लॉक किया था। यहां आप अपनी स्क्रीन पर उपस्थिति से संबंधित फाइनल डेटा देख पाएंगे और साथ ही साथ आपकी स्क्रीन पर एक प्रिंट का बटन भी दिखाई देने लगेगा, जिसका उपयोग करके आप उस माह का उपस्थिति डाटा प्रिंट कर लेंगे और अपने हस्ताक्षर करके उसको आगे अपने बीआरसी बीईओ को प्रेषित कर देंगे। इस पेज में आप देख सकते हैं उपस्थिति का फाइनल डेटा और यहाँ पर प्रिंट बटन आएगा, तो प्रिंट बटन से आप प्रिंट निकाल कर आप बीआरसी में जमा कर सकते हैं। स्टेप नाइन, प्रिंट बटन का उपयोग करके आप अटेंडेंस भेजने के प्रारूप को प्रिंट कर लेंगे और इसको ब्लॉक स्तर के अधिकारी को अपने हस्ताक्षर होने के पश्चात प्रेषित कर देंगे। इसमें नीचे दिए गए चित्र में विद्यालय से संबंधित अधिकारी का नाम, उसका पदनाम, प्रिंट करने की तारीख एवं हस्ताक्षर करने का स्थान उपलब्ध होगा। केवल हस्ताक्षर के सामने का स्थान खाली होगा, अन्य के सामने का स्थान पहले से ही भरा दिखाई देगा आपको। तो यहाँ पर आप देखेंगे इस प्रकार का आपके सामने पेज खुलकर आएगा।
तो यहाँ पर देख रहे हैं आप, फाइनल उपस्थिति रिपोर्ट प्रोफार्मा ये दिया हुआ है इसमें। और यहाँ पर यहाँ पर विद्यालय द्वारा अटेंडेंस भरने की प्रक्रिया जो है समझाई गई है। किसी प्रकार की असुविधा होने पर संबंधित अधिकारी बीईओ से संपर्क करें। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो ज़रूर लाइक, शेयर व सब्सक्राइब करें व बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें, जिससे आपको मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। आप आईवीआरएस कॉल के द्वारा पूछे जाने वाले प्रश्न, आधारशिला, शिक्षण संग्रह, ध्यानाकर्षण मॉड्यूल से संबंधित प्रश्नोत्तरी को आप मेरे प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।
Only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever.